गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप? आज हम लोग इस वीडियो में सामान्य हिंदी क्विज़ का पार्ट फोर देखेंगे। जैसा आपको पता है, अधिशासी अधिकारी, कर व राजस्व निरीक्षक और अभी हाल ही में जो है देखिए ग्राम पंचायत विकास अधिकारी का 233 पोस्ट के लिए जो है नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। ठीक है, समाज कल्याण अधिकारी जो सहायक समाज कल्याण अधिकारी है, सहायक समीक्षा अधिकारी है, ठीक है, तो ये काफ़ी अच्छी पोस्ट है और पिछला वाला जो है रिजल्ट वो भी निकलने वाला है कुछ ही टाइम में। तो गाइस देखिए अपना जो अपना सिलेबस है वो पहले जो हमारा सिलेबस था वो सेम बिल्कुल वही सिलेबस है, ठीक है, सेम वही सिलेबस है जिसमें आपको 20 नंबर की हिंदी देखने को मिलेगी, ठीक है, कितने की 20 नंबर की हिंदी देखने को मिलेगी। तो गाइस आज की वीडियो में आपको 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे, वो भी वर्णमाला से, ठीक है, 20 क्वेश्चन मिलेंगे वर्णमाला से। आपको पता है यहाँ से जो है आपको अधिशासी अधिकारी पे यहाँ से सौ जो है हिंदी का सौ मार्क्स का पेपर पूछा जाएगा। गाइस अगर आपको वीडियो वन परसेंट भी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आपके बीस में से जितने भी मार्क्स आते हैं आप कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उत्क्षिप्त व्यंजन है। तो देखिए निम्नलिखित में से उत्क्षिप्त व्यंजन कौन सा हो जाएगा? तो देखिए उत्क्षिप्त व्यंजन होते हैं दो, ठीक है, उत्क्षिप्त व्यंजन होते हैं दो, ठीक है। तो इसमें से हमारा ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा? तो ऑप्शन डी, ठीक है, ऑप्शन डी जो है हमारा राइट हो जाएगा। तो याद रखना उत्क्षिप्त व्यंजन कौन से होते हैं? जिनके उच्चारण में जीभ पहले ऊपर उठकर मूर्धा को स्पर्श करे और फिर झटके के साथ नीचे को आए, ठीक है, तो उनको क्या बोलते हैं? उत्क्षिप्त, क्या बोलते हैं? उत्क्षिप्त व्यंजन, ठीक है। अब देखिए ये जो है, ठीक है, उत्क्षिप्त व्यंजन जो है ये हिंदी मतलब हिंदी में नहीं थे, ये विकसित व्यंजन है। कैसे हैं? ये विकसित व्यंजन है और ये संस्कृत में नहीं थे, ठीक है, ये विकसित व्यंजन है और ये संस्कृत में नहीं थे। अगला है, निम्नलिखित में से लुंठित व्यंजन है, ठीक है, तो निम्नलिखित में से लुंठित व्यंजन है। अब देखिए बच्चों को सबसे ज़्यादा लुंठित ही परेशान करता है, ठीक है, अगर पूछ लेता है लुंठित व्यंजन कौन सा, तो इसमें ला समझ के ना वो ला को लगाते हैं, जो उनका क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। तो लुंठित इसमें कौन सा हो जाएगा गाइस? तो आप याद रखना ये हो जाएगा रा। कौन सा हो जाएगा? रा। तो रा जो है इसमें क्या हो जाएगा? लुंठित हो जाएगा। और जो है हमारा कौन सा वाला ला, तो ये ला जो है ये हो जाएगा पार्श्विक। क्या हो जाएगा? पार्श्विक। और या और रा ये हो जाएंगे अर्ध स्वर। तो देखिए या रा ला वा, ठीक है, या र ल व, ये जो आते हैं ये आते हैं अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत। किन किन के अंतर्गत आते हैं ये? अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। ये सभी सघोष होते हैं और अल्पप्राण होते हैं, ठीक है, सघोष होते हैं और अल्पप्राण होते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से सघोष व्यंजन है। तो निम्नलिखित में से देखिए सघोष व्यंजन कौन सा हो जाएगा? तो देखिए इसमें हम लोग बात करें सभी के सभी ये कैसे हैं? ऊष्मीय हैं। कैसे हैं? सभी के सभी ऊष्मीय हैं या संघर्षी हैं, ठीक है। तो ये चारों के चारों ऊष्मीय हैं और संघर्षी हैं। तो इसमें देखिए सा, ठीक है, ये वाला शा, ठीक है, षटकोण वाला शा और ये वाला शा बड़ा वाला, ठीक है। ये तीनों जो होते हैं ये तीनों होते हैं अघोष। क्या होते हैं? अघोष, ठीक है, अघोष होते हैं। और हा जो होता है ये होता है सघोष। क्या होता है? सघोष। और देखिए चारों ही ये महाप्राण होते हैं, चारों ही महाप्राण होते हैं। अगला है, जिसके उच्चारण में हवा जीभ के पार्श्व से निकल जाए उसे क्या कहते हैं? तो गाइज उसको क्या कहा जाएगा? तो आप याद रखना पार्श्विक, ठीक है। क्या कहा जाएगा उसको? पार्श्विक कहा जाएगा। और पार्श्विक क्या होता है हमारा? ला। अगला है, निम्न में से स्पर्श संघर्षी व्यंजन कौन सा है? तो देखिए निम्न में से स्पर्श संघर्षी व्यंजन कौन सा हो जाएगा? तो आप याद रखना ये हो जाएगा हमारा जा। कौन सा हो जाएगा? जा। जैसा आपको पता है चा वर्ग, ठीक है। चा वर्ग में हमारे कौन कौन से आ जाएंगे? चा, छ, ज, झ और न। तो ये जो ये जो होते हैं गाइज, ये कुछ विद्वान जो है चा वर्ग को जो है स्पर्श संघर्षी मानते हैं। क्या मानते हैं? स्पर्श संघर्षी मानते हैं। और ये यूके ट्रिपल एस सी और यूके पीसीएस के द्वारा पहले भी पूछा गया है, ठीक है। तो इसमें जा हो जाएगा। अधिकतर आपसे वर्ग पूछता है कौन सा वाला वर्ग है, ठीक है, तो चा वर्ग। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण वर्तस्य नहीं है? तो देखिए मैं आपको बता दूं, जो हमारे वर्तस्य होते हैं ये कौन कौन से होते हैं? श, र, ल, ज और न, ठीक है। तो इसको आप ट्रिक से भी याद कर सकते हैं, सरल जन, ठीक है, सरल जन। तो ये वर्तस्य होते हैं। तो इसमें से कौन सा पूछ रहा है कि कौन सा वर्तस्य नहीं है? तो देखिए इसमें सा है, ला है, जा है, लेकिन ये शाह जो है, ठीक है, ये वर्तस्य नहीं है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, किस स्वर के बिना व्यंजन का उच्चारण संभव नहीं है? तो आप याद रखना कौन सा स्वर है जिसके बिना व्यंजनों का उच्चारण संभव ही नहीं है? तो ये है छोटा आ। कौन सा है? छोटा आ। आप कोई सा भी व्यंजन का उच्चारण करो उसके लास्ट में आपको क्या सुनाई देगा? आ। क्या सुनाई देगा? आ। अगला है, निम्न में से सघोष व्यंजन कौन सा है? ठीक है, निम्न में से सघोष व्यंजन कौन सा है? तो इसमें से कौन सा हो जाएगा गाइस सघोष व्यंजन? तो आप याद रखना इसमें से हो जाएगा जा। कौन सा हो जाएगा? जा। तो हर वर्ग का पहला और दूसरा, ठीक है, जैसे का वर्ग का का खा, चा वर्ग का च छ और टा वर्ग का टा ठा, ता वर्ग का तय थ और क्या है हमारा पा वर्ग का पाफा। तो पहला और दूसरा जो होता है ये कहलाता है अघोष। ठीक है, क्या कहलाता है? अघोष। और पहल जो हमारा तीसरा, चौथा, पांचवा होता है ये कहलाते हैं सघोष। क्या कहलाते हैं? सघोष। तो हमारा इसमें जा वाला, ठीक है, जा, तो इसमें हमारा जो जा है ये कैसा हो जाएगा? सघोष व्यंजन हो जाएगा। अगला है, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो देखिए जो भाषा की सबसे छोटी इकाई है ये क्या होती है गाइस? तो ये होती है ध्वनि। अगर ऑप्शन में आपको ध्वनि ना मिले तो आपको मिलेगा वर्ण। क्या मिलेगा? वर्ण। तो ध्वनि या ऑप्शन में आपको मिलता है वर्ण, तो दोनों में से एक आंसर आपका हो जाएगा। अगला है, भाषा की सार्थक इकाई क्या है? तो देखिए भाषा की जो सार्थक इकाई होती है वो क्या होती है? वाक्य। मान के चलो सबसे पहले क्या है? ध्वनि। क्या होती है गाइज? ध्वनि। ध्वनि या इससे बनता है वर्ण। वर्ण के बाद बनता है हमारा अक्षर। क्या बनता है वर्ण के बाद हमारा अक्षर। अक्षर के बाद बनता है शब्द, और शब्द को हम क्या बोलते हैं? पद। क्या बोलते हैं इसको हम? पद। पद के बाद बनता है हमारा पदबंध। क्या बनता है? पदबंध। पदबंध के बाद बनता है हमारा उपवाक्य। क्या बनता है? उपवाक्य। और लास्ट में हमारा बनता है वाक्य। तो भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्वनि या वर्ण, और भाषा की सार्थक इकाई हमारा वाक्य। अगला है, वर्णमाला किसे कहा जाता है? काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है डायरेक्टली। तो वर्णमाला किसे कहा जाता है? वर्णों के व्यवस्थित समूह को। ठीक है, वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। ऑप्शन सी हमारा राइट हो जाएगा। अगला है, भाष शब्द किस भाषा से बना है? तो देखिए भाषा शब्द जो है ये किस भाषा से बना है, तो आप याद रखना संस्कृत से। ठीक है, भाषा का अर्थ क्या होता है? बोलना। क्या होता है? बोलना। अगला है, मूलतः हिंदी में उच्चारण के आधार पर कितने वर्ण होते हैं? तो देखिए मूलतः हिंदी में उच्चारण के आधार पर कितने वर्ण होते हैं, तो आप याद रखना पैंतीस। कितने होते हैं गाइज? पैंतीस। तो अगर आपसे देखिए, आपसे ये पूछ लिया इसने कि ये तो गाइज किसके आधार पर हो गया आपके? मूलतः हिंदी में। ठीक है, मूलतः हिंदी में क्या कि मूलतः हिंदी में उच्चारण के आधार पर कितने वर्ण होते हैं। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि क्वेश्चन आपसे पूछ ले कि लेखन के आधार पर, ठीक है, लेखन के आधार पर वर्ण कितने होते हैं, तब आपका आंसर क्या हो जाएगा? बावन। क्या हो जाएगा? बावन। क्या हो जाएगा गाइज? बावन। सॉरी ये पैंतालीस होगा, पैंतालीस। कितना होगा? पैंतालीस। तो मूलतः हिंदी में उच्चारण के आधार पर कितने वर्ण होते हैं, तो आप याद रखना पैंतालीस होते हैं। कितने होते हैं? Forty five. अब कैसे होते हैं ये? पैंतीस तो इसमें व्यंजन हो जाएंगे और दस जो हो जाएंगे गाइज इसमें क्या हो जाएंगे? स्वर। क्या हो जाएंगे? स्वर। तो मैं इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ कि हिंदी मूलतः हिंदी में उच्चारण के आधार पर कितने वर्ण होते हैं? पैंतालीस। कितने होते हैं गाइज? पैंतालीस। तो फोर्टी फाइव होते हैं, जिसमें से थर्टी फाइव जो है व्यंजन होते हैं और दस जो है स्वर होते हैं। तो टोटल कितने हो जाएंगे? Forty five. और लेखन के आधार पर वर्ण कितने होते हैं? तो ये होते हैं गाइज बावन। कितने होते हैं? बावन। अगला है, निम्न में से कौन सा स्वर अंग्रेजी का है? तो निम्न में से कौन सा स्वर जो है वो अंग्रेजी का है, तो ये हमारा हो जाएगा। ठीक है, ये वाला हमारा हो जाएगा ऑप्शन डी वाला। अगला है, देवनागरी लिपि में स्वरों की संख्या कितनी होती है? तो देखिए देवनागरी लिपि में की बात चल रही है तो यहाँ पर देवनागरी लिपि में स्वरों की संख्या कितनी है? तो आप याद रखना ग्यारह। कितनी है? ग्यारह। अब देखिए अगर आपसे क्वेश्चन कर ले कि परंपरागत रूप से या कुल स्वर कितने होते हैं, तब आपका आंसर हो जाएगा तेरह। अगर क्वेश्चन आपसे पूछ लेगा उच्चारण की दृष्टि से स्वर कितने होते हैं, तब आंसर हो जाएगा आपका दस। अगर क्वेश्चन कर लेगा देवनागरी या मूलतः स्वरों की संख्या कितनी होती है, तब आपका आंसर हो जाएगा ग्यारह। अगला है मुख द्वार खुलने के आधार पर, ठीक है, मुख द्वार खुलने के आधार पर औ, ठीक है, का संबंध है, इसका संबंध जो है वो किससे है? तो देखिए इसमें किससे हो जाएगा, तो पहले एक एक करके देख लेते हैं। तो सबसे पहले संव्रत में कौन कौन से आते हैं, तो इसमें हो जाएगा छोटी ई, बड़ी ई, ठीक है, छोटा उ, सॉरी छोटा उ और बड़ा उ। अर्ध संव्रत में बात करें तो क्या हो जाएगा, छोटा ए ऐनक वाला और ये ओखली वाला, ठीक है। वैसे ही अर्ध विव्रत में कौन कौन से हो जाएंगे, तो अर्ध विव्रत में हो जाएंगे छोटा आ ऐनक वाला, ठीक है, और ये हमारा हो जाएगा औरत वाला। और विव्रत में हमारा कौन सा आ जाएगा, तो ये आ जाएगा बड़ा आ। तो ये पूछा मुख द्वार खुलने के आधार पर औ का संबंध किससे है, तो ये किससे हो जाएगा गाइस, अर्ध संव्रत से। किससे हो जाएगा, अर्ध संव्रत से। अगला क्वेश्चन हो जाएगा श्रवण किसके सहयोग से बना है? तो जैसा आपको पता है जो हमारे संयुक्त व्यंजन होते हैं, ठीक है, जो हमारे संयुक्त व्यंजन होते हैं वो कहलाते हैं चार। कितने होते हैं वो? चार होते हैं। कौन कौन से होते हैं? छ, त्रय, ज्ञा और श्रय। तो इसमें से हमारा क्या कौन सा पूछ रहा है, श्रा वाला। तो देखिए ये बनेगा हमारा श हलंत प्लस रा। तो ये कौन से वाले में है हमारा, ऑप्शन सी में। किस में है? ऑप्शन सी में। अब वैसे ही हम लोग बात करें, देखिए छा, ये वाला जो होता है छा, तो ये किस किस के सहयोग से बनता है, का हलंत प्लस शा, ठीक है। वहीं बात करें हम लोग त्रा, त्रा किससे मिलकर बनता है, तो ता हलंत प्लस रा। वहीं ज्ञानी वाले की बात करें हम लोग, ये जो होता है ये वाला, ठीक है, ज्ञानी वाला, तो ये किसके सहयोग से बनता है, तो जा हलंत प्लस ना, ठीक है, तो इन दोनों के सहयोग से बनता है। तो चारों संयुक्त व्यंजन आपको याद होने चाहिए और किन किन वर्ण से मिलके बनते हैं वो भी आपको याद होना चाहिए। अगला है, जिन स्वरों के उच्चारण में हवा मुंह के साथ साथ नाक से भी निकलती है उसे क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं गाइज अनुनासिक। क्या बोलते हैं उसको? अनुनासिक। अब देखिए क्वेश्चन पूछ ले कि जिन स्वरों के उच्चारण में हवा केवल मुख से निकलती है तो उसको क्या बोलते हैं? निर्नुनासिक, या बोलते हैं उसको मौखिक। क्या बोलते हैं? मौखिक। लेकिन मुंह के साथ नाक से भी हवा निकले तो उसको बोलते हैं अनुनासिक। क्या बोलते हैं उसको? अनुनासिक।
अगला है, हिंदी में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी है? तो देखिए हिंदी में मूलतः जो वर्णों की संख्या है गाइस तो ये है बावन। कितनी है? बावन। अगला है, भाषा निर्माण की इकाइयों का सही अनुक्रम क्या है? तो मैंने बताया आपको ध्वनि या वर्ण आता, उसके बाद फिर अक्षर आता, फिर शब्द आता जिसको पद बोलते हैं, फिर पदबंध, फिर उपवाक्य, फिर वाक्य। तो इसमें हमारा कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन डी, ठीक है। तो आप याद रखना ध्वनि या वर्ण, ठीक है। फिर ध्वनि या वर्ण के बाद क्या बनेगा? अक्षर। क्या बनेगा हमारा? अक्षर। अक्षर के बाद बनेगा शब्द, इसको बोलते हैं पद। पद के बाद बनता है पदबंध, पदबंध के बाद बनेगा उपवाक्य, और उपवाक्य के बाद बनेगा हमारा वाक्य, ठीक है। तो ये भाषा निर्माण की इकाई का सही अनुक्रम है। तो गाइज मैंने देखिए वर्णमाला से मोस्ट इंपॉर्टेंट बीस क्वेश्चन लिए हैं, ठीक है, जो आपके आने वाले एग्जाम में आपकी काफ़ी मदद करेंगे। तो गाइज देखिए ये क्लास जो आपको डेली सुबह सात बजे मिल जाएगी, और उत्तराखंड जीके वाली जो वीडियो मिलेगी आपको वो शाम को सात बजे मिलेगी, ठीक है। तो हिंदी वाली और जो और वीडियो आएंगी वो सुबह सात बजे, और जो उत्तराखंड जीके वाली है वो शाम को सात बजे। तो सुबह हिंदी और शाम को उत्तराखंड। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो और अगर आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल Study With devbhoomi को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको इस चैनल पर जो है उत्तराखंड जीके से रिलेटिव, हिंदी, करंट अफेयर्स, ठीक है, और जितना भी हमारा जीएस है उससे रिलेटिव वीडियो मिलती हैं। तो चलिए गाइस मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.